नमस्कार दोस्तो दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं दूद में जायँ फल मिला कर पेने के फाइदों के बारे में बात करेंगे दूस्तो जब सरीर में केलस्यम की कमी हो जाती है या सरीर में प्रोटीन का इस्तर बढ़ाना होता है तो दूध को या दूध से बने चीजों को डाइट में जोडने की सलाद देते हैं वहीं आयूरवेद में जायफल एक परसित ओजदी में सेख है जिसका उप्योग सरीर की कई समस्याओं को दूर करने के लिए किया जाता है जायफल के अंदर प्रोटीन, फाइबर, केलसियम, आयरन, मेगनीशम, फोस्पोरस, पोटेशम, सोडियम, जिंक, विटामिन, C, विटामिन, B, 6, विटामिन आदी पोसक तत्तु पाई है जो सेहत को कई समस्याओं से दूर करने में उप्योगी है ऐसे में बता दे कि यानि दूद और जायफल को एक साथ सेवन किया जाए तो सेहत को कई समस्याओं से दूर रखा जा सकता है दोस्तो आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे जायफल को दूद के साथ सेवन से सेहत को क्या-क्या फाइदे होते हैं साथ ही उप्योग करने के तरीकी के बारे में जानेंगे दूस्तु आईए जानते हैं दूद और जायफल के फायदों के बारे में नमबर एक तनाव को दूर करने में उप्योगी दूस्तु आज के समय में लोग इस्ट्रेस यानी तनाव चिंता आधी का सिकार हो जाते हैं जो न किवल तनाव को दूर करने में उप्यूगी हैं बलकि व्यक्ति का मोड भी अच्छा रह सकता है दोस्तो पेट की समस्या को दूर करने में जायफल और दूद आपके बेहत कामा सकता है ऐसे में दूद में जायफल को वाल कर इसका सेवन करें ऐसा करने से न किवल गेस की समस्या दूर हो सकती हैं बलकि बदजमी से लाब मिल सकता हैं दूद और जाइफल को मिसरन पाचन किरिया को बहतर बनाने में भी उप्योगी हैं नमबर तीन तउचा को बनाएं चमकदार दोस्तो दूद और जायफल ताउचा को चमकदार बनाने में उप्योगी है बता दे कि यदी वेक्ती जायफल और दूद का एक साथ सेवन करता है तो इससे ताउचा पर प्राकर्तिक चमक आ सकती है इससे अलग जायफल को दूद के साथ गिसकर एक लेट तयार करें और उस लेप को परभावी तस्थान पर लगाएं ऐसा करने से न किवल ताउचा के दाग धबे दूर हो सकते हैं दोस्तो नीद की समस्या को दूर करने में जायफल और दूद आपके बेहद कामा सकता है कभी कभी नीद व्यक्ति को जादा तनाव या चिंता के कारन नहीं आती है जैसा कि हमने पहले भी बताया है कि जायफल के अंदर एंटी स्ट्रेस गुण मोजूद होते हैं जो तनाव को दूर करने में उप्यूगी है जैसे में यदि इसका सेवन दूद के साथ किया जाए तो इसके सेवन से जोडो और मासपेशाओं के दर्द से राहत मिल सकती है इसके अलावा जोडो के सूजन को कम करने में भी जायफल और दूद आपके बेहद कामा सकते हैं इसके अलावा जो लोग गठिया के दर्द से परेशान हैं वे भी जायफल और दूद का सेवन कर सकते हैं दोस्तु आईए जानते हैं कैसे करें दूद और जाइफल का इस्तमाल दोस्तु आप अपनी दिन चरिया और डाइट में दूद और जाइफल को जोड़ सकते हैं नमबर एक आप दूद में जाइफल को वाल कर इसका सेवन कर सकते हैं नमबर दो जायफल के चूरन को दूद में वाल कर बने मिसरन को अच्छे से चान कर उसका सेवन किया जा सकता है नमबर तीन आप जायफल के चूरन को दूद के साथ मिला कर पेश्ट तयार कर सकते हैं और इसका इस्तमाल अपनी ताउचा पर कर सकते हैं दोस्तो जायफल और दूद के इस्तमाल से सेहत को कई फाइदे हो सकते हैं हाला कि किसी भी चीज की अधिकता सेहत के लिए नुकसान दे हो सकती हैं ऐसा ही कुछ जायफल के साथ भी हैं ऐसे में से अपनी डाइट में सामिल करने से पहले एक बार एक्सपर्ट की सलाज जरूर इससे अलग वेक्ति की अधी कुछ special diet फोलो कर रहा है ये किसी गंभीर बीमारी से गस है तो अपनी diet में दूद और जायफल को जोड़ने से पहले एक बार expert की सलाज जरूर ले दोस्तों अगर आपको हमारे यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इससे like करें और ज्यादा से ज्य subscribe कर ना भूलें